नमस्कार, Dr. Ravi Godse पेंसिल्वेनिया से। भारत के वैक्सीनेशन ड्राइव पर आज बात करेंगे और जिन टीकाओं की भारत में उपलब्धि है सिर्फ उन्हीं पर बात करेंगे। फाइजर या मॉडर्ना पे आज समय वस्त नहीं करेंगे। वो कहते हैं ना, उनकी याद तो आएगी। वो कहते हैं ना, बिछड़े हुए लोगों से मुलाकात फिर कभी होगी, दिल में उम्मीद तो काफ़ी है, यकी कुछ कम है। है आज तेरी दूरी ही उदासी का सबब, ये अलग बात के पहले से नहीं कुछ कम है। फाइजर मॉडर्ना शायद अभी नहीं आएगी इंडिया में, छोड़ देते। यूनाइटेड अरब अमीरात में भी ये लोग वीडियो देखते। एक सवाल आया था कि वहाँ फाइजर अप्रैल में मिलेगी, क्या उसकी राह देखें या साइनोफार्म या चाइनीज़ वैक्सीन ले ले। देखो, यूनाइटेड अरब अमीरात में अभी स्पुतनिक वी भी आई है। चाइना की जो साइनोवैक वैक्सीन थी, उन्होंने बताया था 75% इफेक्टिव है, ब्राज़ील में टेस्ट किया तो 50% ही निकले। साइनोफार्म 79 बोल रहे हैं, मेरे ख्याल से 50 तक रहेगी। चाइना रशिया दोनों से लेने में तकलीफ है, रशिया में शायद प्रॉब्लम होगा, चाइना में डेफिनेटली प्रॉब्लम होगा। अगर कोई दूसरा और कोई चारा नहीं है, लेनी है तो स्पुतनिक ले ले। मेरे ख्याल से ये वैद्यकीय सलाह नहीं है, दोस्त की हैसियत से कह रहा हूँ। क्या अगर आपने अभी स्पुतनिक या साइनोफार्म ले ली, क्या बाद में फाइजर ले सकते हो? पता नहीं, शायद अब जब फाइजर लोगे बाद में, तब आपकी बॉडी वो वैक्सीन के ऊपर ही हमला करेगी, सोच के कि ये कोविड है। लेकिन एक बात तो अभी तय है कि अगर आपको कोविड हो भी चुका है तो भी नैसर्गिक रूप से कोविड होने के बाद आपके बॉडी में जितनी प्रतिकार शक्ति आई है उससे शायद ज़्यादा टीकाओं से, वैक्सीन से आती है। इसलिए आपको कोविड हुआ भी है तो भी आपके आइसोलेशन ख़त्म होने के बाद आप टीका ले सकते हैं, टीका लेना चाहिए। तो भारत के ड्राइव के ऊपर बात करेंगे। थोड़ा कंफ्यूजन है, देखिए बेसिक कंफ्यूजन है कोविशील्ड कोवैक्सीन के आ, मामले में, उन उनके ऊपर गौर करते हैं। कोवैक्सीन है वो अपने खुद के लड़के जैसे है, जनार्दन जैसी है, वो अपना खुद का लड़का है, होशियार है, हम लोग दिलो जान से चाहते हैं वो अच्छा करे। और कोविशील्ड है वो अपनी लंदन में जेठ रहती है, उसका लड़का है जॉनी। हम लोग ना चाहे जॉनी की कितनी सराहना करे, अनवलप में पाँच सौ रुपया डाल के उसके हाथ में पकड़ ले, हम मन में मन ये चाह रहे हैं कि अपना जो जनार्दन है, कोवैक्सीन है, वो अच्छा करे। अभी बाकी के कई देश हैं, उनको अभी इंडिया ने वैक्सीनेशन का सप्लाई चालू किया है। मैंने मैं न्यूज़ पे देख रहा था कि जैसे बांग्लादेश हो, ब्रह्मदेश, नेपाल, भूटान, सेशल्स, म्यांमार, ये सब देशों ने इंडिया से वैक्सीन लिया है। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि उन्होंने सराहना तो की दोनों की, जनार्दन की और जॉनी की, लेकिन डोसेस सिर्फ वो कोविशील्ड के उठा रहे हैं, कोवैक्सीन के डोसेस ये बाकी के देशों में से कोई ले नहीं रहा है। तो क्या है ये कंफ्यूजन? देखो, जब ये जॉनी कोविशील्ड आया था तो उसने 62% मार्क लाए थे, लेकिन वो कह रहा था कि दो जो पर्चे दिए थे उसमें, उसके बीच में अगर चार हफ्ते से फासला छः या आठ हफ्तों का होता तो वो शायद अच्छे नंबर लाता था, सत्तर पिचहत्तर फीसद लाता था। देखो 62% मार्क है, मतलब 35% के ऊपर पड़ गए हैं, तो फिर पॉलिटिक्स या मूवी लाइन में जाने का कोई चांस नहीं, लेकिन बाकी कुछ काम तो कर सकते हैं, अच्छा बच्चा है। ये अपना कोवैक्सीन है, उसके क्या नंबर है पता नहीं, अभी नंबर आए ही नहीं है। अभी जनवरी 22 को फेज वन का रिजल्ट 375 पेशेंट्स का लैंसेट में आया है, वही कोविशील्ड का जुलाई 20 को आया था। तो कोवैक्सीन कोविशील्ड के 6 महीना और 2 दिन पीछे है। अगर फेज वन या अर्ली फेज टू के निकालों के मुताबिक ही अगर उसको परमिशन देनी थी तो क्यों ना जुलाई या अगस्त में कोविशील्ड को परमिशन दे देते। जैसा डॉक्टर रवि अमेरिका से कह रहा था, अमेरिका में तो कोई मेरी सुनता नहीं, इसलिए मैं इंडिया में आके कह रहा हूँ, क्यों नहीं परमिशन देती, महामारी ही खत्म होती। लोग कहेंगे और फिर म्यूटेशन का क्या होता? चाचा जी, अगर वायरस ही नहीं बचा तो म्यूटेशन कहाँ से आएगा? न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, सब खत्म ही हो जाता था पहले वो, लेकिन वो नहीं किया। अभी एक अच्छी न्यूज करके बता रहे हैं कि भारत बायोटेक का जो कोवैक्सीन है उसका दूसरा टीका फेज थ्री का अभी लग चुका है। ये अच्छी न्यूज कैसे हो गई? अगर दूसरा टीका आज लगा है तो उसके रिजल्ट आने में कितना टाइम लगेगा? देखो, मन ही मन हम सब लोग चाह रहे हैं, ऐसा नहीं कि भारत जो दूसरे देशों में लोग बैठे हैं वो ऐसा चाह रहे हैं कि ये अच्छा वैक्सीन ना अच्छा निकले। सब लोग आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं। ये बाकी के देश के सब साइंटिस्ट हैं वो भी भारतीय मूल के हैं, लेकिन कोई ऐसा ना हो कि हमने एक भरोसे का घोड़ा लगाया और वही घोड़ा ऐसा पता चले बाद में कि उसमें कुछ खामियां थी। तो इसलिए हम ये चाह रहे हैं कि ये कोवैक्सीन का अगर कंफ्यूजन दूर करना है तो कोवैक्सीन का जो भी इंटरिम डाटा है वो डिक्लेयर करें, नहीं तो फिर पूरा जो पूरे जो बड़े बड़े लोग हैं, जो एक्टर्स है, वो ट्वीट कर रहे हैं, सब लोग लाइव लाइव टीवी पे कोवैक्सीन ले ले। देखो, आप दूल्हे को इल्ज़ाम दे रहे हैं कि दूल्हा शादी के लिए राज़ी नहीं है। दूल्हा तो सातवीं कक्षा से शादी के लिए राज़ी है, वो मंडप में डांस कर रहा है अपने खुद के शादी के लिए। लेकिन वो कह रहा है, जो पहली दुल्हन है उसको 62 फ़ीसद मार्क आए हैं, दूसरी दुल्हन को तो बताओ, उसको देखने तो दो, उस, उसके साथ बात तो करने दो। ये मेरे ख्याल से थोड़ी इंसल्टिंग और गलत बात है। ये लड़के क्यों चूज़ करें लड़कियों को? हमारे यहाँ लड़कियाँ ही ज़्यादा स्मार्ट होती है, तो उल्टा एग्जाम्पल देते हैं। लड़कियाँ शादी है राजी राजी है शादी के लिए, पहला लड़का कोविशील्ड है, उनको दूसरा लड़का देखना है, तो ये कंफ्यूजन हो गया है। और हम लोग इल्ज़ाम दे रहे हैं कि लोग नहीं आ रहे हैं, अभी कुछ न्यूज़ पता ही नहीं चल रहा है। वो कहते हैं तमिलनाडु में सिर्फ 16 फ़ीसद लोग आए वैक्सीन को, महाराष्ट्र में भी 50 परसेंट लोग आए हैं। इस बात पे मेरा भरोसा ही नहीं है कि ऐसा कुछ है और कतार नहीं है, भीड़ नहीं है, ऐसा कैसा पॉसिबल है? देखो, ये कंफ्यूजन इजीली दूर कर सकते हैं। जो सेंटर्स है उनको अलग कर सकते हैं, कोवैक्सीन के सेंटर अलग, कोविशील्ड के सेंटर अलग, तो कंफ्यूजन ही मिट गया। ये सेंटर पे गए तो कोविशील्ड मिलेगी। और क्या करेंगे? देखो, ये परसेप्शन का मामला है। हमको लग रहा है ना कि कोविशील्ड सेफ है, सेफ्टी डेटा है, अभी 62 परसेंट प्रभावी भी है, 62 फ़ीसद प्रभावी to prevent Covid all together, लेकिन it could be 100 percent, सौ फ़ीसद प्रभावी प्रिवेंट सीरियस कोविड। ये तो हम चाहिए। हम लोग एक भरतनाट्यम का प्रोग्राम था स्कूल में और टिकट बेच रहे थे। किसके लिए बेच रहे थे पता नहीं। मैं बोला क्या चाय पानी मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है, किसके लिए है? बोले नहीं नहीं भैया ये तो स्कूल के लिए है। मतलब स्कूल के लिए तो क्या कमीशन की बात ही नहीं, मैं बेच देता हूँ टिकट। टिकट नहीं बेच रहे भरतनाट्यम के। पहले घर में गया और कहा चाचा जी ये बहुत महँगा है, आपके बस के बात नहीं है। बोले किससे आप बात कर रहे हैं, दस टिकट ला दे। दूसरे घर में जाके गया और बोला ये तो पूरा बिक चुका, ब्लैक में चल रहा है अभी। तो बोला बेटे कुछ भी करके हमको दस टिकट रेगुलर प्राइस में लाके, मैं तो रात को बारह बजे उनके घर जाके दस टिकट थमा के आया। तो हम लोग ये परसेप्शन की बात है, कोविशील्ड का जो सेंटर है वहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं कि दोपहर तीन बजे तक जिनको अपॉइंटमेंट है उनको वैक्सीन मिलेगी वन ए में। उसके बाद जो लोग नहीं आए ना, कोई परवाह नहीं है, छोड़ दो वो लोगों को। उसके बाद जो भी आदमी वैक्सीन लेना चाहता है अठारह के ऊपर, वो वैक्सीन ले सकता है। नब्बे फ़ीसद लोग तो वैक्सीन ले, लेना चाहते हैं, हमने जो सर्वे किया था ऐसा लग रहा है। कतार लग जाएगी, भीड़ लग जाएगी लोगों की। जो भी उन्नीस साल का बच्चा हो जो लेना चाहता है उसको लेने दो। ऐसी भीड़ देखेंगे तो बाकी के लोग भी आ जाएँगे और वैक्सीनेशन अच्छी तरह से हो जाएगा। तो ये एक तरीका है, अपना वैक्सीनेशन ड्राइव भी अच्छा चला है अब तक, 10 लाख लोगों का हो चुका है, लेकिन उसमें शायद उसको थोड़ा इजाफा दे सकते हैं। और चीज़ एक कहूँगा, जब मैं बात कर रहा था ना जो नेशंस भारत से वैक्सीन खरीद रहे हैं, तब उस, तब मैंने कहा था कि ब्रह्मदेश और म्यांमार, मुझे पता है ये दोनों देश एक ही है, म्यांमार इज ब्रह्मदेश। ये गलती मैंने जानबूझ के की थी। मैंने सोचा देखो आप कितनी कि, किस तरह से आप ये वीडियो देखते हैं, क्या पूरा आपका लक्ष्य होता है जब मैं क्या कहता हूँ उसके ऊपर, इसलिए ये गलती जानबूझ के की थी। डॉक्टर रवि गोडसे Lokmat के लिए, पेंसिल्वेनिया से, हिंदी ऑडियंस के लिए।